एक बार फिर आपको इलेक्शन कमीशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में लिए चलते हैं।
और जिनको कि होम वोटिंग की फैसिलिटी उनको मुहैया कराई जाती है अगर वो चाहे तो, और वो स्वेच्छा से मतलब ऑप्शनल है, चाहे वो पोलिंग बूथ पर वोट करे या फिर वो होम होम वोटिंग की भी फैसिलिटी का फायदा उठा सकते हैं माननीय निर्वाचन आयोग की हिदायत अनुसार। और जो हंड्रेड प्लस एज के भी जो इलेक्टर है वो भी लगभग हरियाणा में एज ऑन डेट नौ हजार पाँच सौ चौवन है, जो कि दिखाता है कि हमारे यहाँ बहुत अच्छे हेल्थ वाले लोग हैं जिनकी आयु हंड्रेड प्लस है। और इसमें जो अभी अठारह से उन्नीस एज ग्रुप के जो इलेक्टर हैं वो चार लाख बिरासी हजार आठ सौ छियानवे हैं और बीस से उनतीस भी जो युवा वर्ग ही है वो इकतालीस लाख बयालीस बावन हजार आठ सौ छः है। और लगभग एक पोलिंग स्टेशन की जो साइज बनती है वो नौ सौ अस्सी मतदाता बनते हैं, क्योंकि टोटल वोटर को अगर हम इससे डिवाइड करें जो हमारे पोलिंग स्टेशन है बीस हजार छः सौ उनतीस, तो ये फिगर निकल के आती है। और जब सत्ताईस तारीख को हमारा फाइनल पब्लिकेशन होगा तो उसके बाद जो भी अमेंडमेंट मतलब जो भी चेंजेज आएंगे उससे आपको अवगत करा दिया जाएगा। एक आपको पता ही है, पहले जैसे अब चार क्वालिफाइंग डेट्स होती है इलेक्टर बनने के लिए। बहुत पहले सिर्फ एक जनवरी को ही क्वालिफाइंग तिथि माना जाता था। अब पीछे माननीय निर्वाचन आयोग की हिदायत अनुसार फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट जुलाई और फर्स्ट अक्टूबर के हिसाब से उसको क्वालिफाई उसके क्वालिफाइंग डेट मानने के मानकर उसकी एडिशन डिलीशन एडिशन किया जाता है।
कितनी बार होगा सर? कितना डेट हो?
ये चार चार हो चुके हैं, पहले ही हो गए थे। कब हुए थे लास्ट? ये जो एक चार एक जनवरी, एक अप्रैल, एक जुलाई, एक अक्टूबर, ये
साल में चार बार।
हाँ पहले सिर्फ एक जनवरी होता था, पीछे देख कि भाई उनको वेट करना पड़ता है, तो माननीय निर्वाचन आयोग ने चार तिथियां कर दी थी, जो उस समय तक जो अठारह साल की उम्र को प्राप्त करेगा वो वोटर बनने का पात्र होगा। और जैसा मैंने बताया, ये जो हमारे टोटल पोलिंग स्टेशन बीस हजार छह सौ उनतीस हुए, इसके लिए भी हमने रेशनलाइजेशन किया था। और पिछले जो लोकसभा में थे उससे लगभग आठ सौ अठारह पोलिंग स्टेशन नए बने और एक किसी को दो के समायोजन होने से कम भी हुआ था, तो नेट इफेक्ट जो आठ सौ सत्रह पोलिंग स्टेशन का लोकसभा से इसमें आया है। इस बीस हजार छह सौ उनतीस में से अर्बन पोलिंग स्टेशन सात हजार एक सौ बत्तीस है और रूरल पोलिंग स्टेशन तेरह हजार चार सौ संतानवे है।
और जो पोलिंग स्टेशन लोकेशन है, क्योंकि एक एक लोकेशन में दो बूथ, तीन बूथ, चार बूथ भी होते हैं, polling station location total Haryana में अभी दस हजार चार सौ पंचानवे है, दस हजार चार सौ पंचानवे, जिसमें कि अर्बन पोलिंग स्टेशन लोकेशन है दो हजार छह सौ छप्पन और रूरल एरिया में है सात हजार आठ सौ उनचालीस। और जैसा आपको विदित है, दस पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसी है, जिसमें कि नब्बे हमारी विधानसभा क्षेत्र है और नब्बे विधानसभा क्षेत्र में जो सत्रह विधानसभा क्षेत्र है वो आरक्षित है शेड्यूल कास्ट की कैटेगरी के लिए, और तिहत्तर बाकी जो बच गई वो जनरल है। ये इलेक्शन भी जो पूर्व की भांति ई वी एम और वी वी पैट के माध्यम से ही कराए जाएंगे और हमारे जो निर्वाचन आयोग की हिदायत थी उसके अनुरूप पहली से सोलह अगस्त के बीच में जो एफ एल सी होती है, फर्स्ट लेवल चेकिंग होती है, वो समस्त जिले द्वारा उस दौरान में पूर्ण करा ली गई है। और एज ऑफ now हमारे पास सफिशिएंट क्वांटिटी में बैलेटिंग यूनिट, कंट्रोल यूनिट और ई वी एम वी वी पैट है, जिसके कि हमने F L C first level checking करा ली गई है। और जैसा इसमें आपको जानकारी है, इसमें एक कैंडिडेट द्वारा खर्च की एक सीमा होती है, तो जो विधानसभा के जो निर्वाचन के लिए जो उम्मीदवार खड़े होंगे उनके लिए विधानसभा में चालीस लाख की वो राशि है जितना कि वो मैक्सिमम मतलब खर्च अपने तरफ से कर सकते हैं, और जिसका कि ब्यौरा उनको जो इलेक्शन एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर रहते हैं उनको समय नहीं पीछे जैसे
ये बढ़ाई गई है जी सर, उतना ही है। मांग रखी थी उन्होंने।
हाँ मांग रखी थी कुछ पॉलिटिकल पार्टी में, अगर उस तरह का कोई निर्णय आएगा तो आपको अवगत कराया जाएगा। और वो जो एक जो पीछे क्रिमिनल एंटीसीडेंट्स की कैंडिडेट और पॉलिटिकल पार्टी द्वारा सर्वसाधारण को सूचित करने का जो विभिन्न माननीय उच्चतम न्यायालय के दिशा निर्देश अनुसार शुरू हुआ था, तो उसमें आप लोग को पता ही है कैंडिडेट को, जो कैंडिडेट है किसी पॉलिटिकल पार्टी को, उसको न्यूज़पेपर में, टीवी में तीन बार उसको प्रकाशित करना पड़ता है। From the last day of withdrawal, last day of withdrawal जो अपने यहाँ से मेरे ख्याल से सोलह बन रही है ना, हाँ सोलह सितंबर से लेकर up to the two days before the poll, मतलब दो दिन उससे पहले तक, जैसे एक अक्टूबर को है तो इकतीस और तीस, मतलब उस दौरान में इनको सोलह से लेके तीस सितंबर के दौरान में तीन बार इनको प्रकाशित करना होगा। और इसी प्रकार से पॉलिटिकल पार्टीज है वो न्यूज़पेपर में भी करती है, टीवी में भी देती है और अपने पॉलिटिकल पार्टी की वेबसाइट में भी देती है। और ऐसे ही वो जो सूचना जो कैंडिडेट है वो सारी सूचना अलोंग विद the जो उस पर एक्सपेंडिचर उसका खर्च हुआ है इस एडवर्टीजमेंट के लिए, वो सारी सूचना वो जिला निर्वाचन अधिकारी को देता है और इसी प्रकार पॉलिटिकल पार्टी जो है वो सी ई ओ को देती है।
क्या करेगा सर, तीन बार कैंडिडेट को क्या सूचना देनी?
वो वो अगर कोई उसमें क्रिमिनल एंटीसीडेंट है तो वो खुद छपवाता है।
क्राइम से क्राइम से संबंधित।
हाँ, क्राइम से संबंधित तो न्यूज़पेपर और टीवी में वो कैंडिडेट अपना एड देता है और तीन बार देना है उसको। जो लास्ट डे ऑफ विड्रॉल है जो अपने केस में सोलह सितंबर है और two days before the day of poll, जो मतलब एक तारीख, जैसे टू डेज एक तारीख तो पोल की डेट है, मतलब उसमें इकतीस और तीस, मतलब तीस सितंबर और उसके बीच में इन्होंने तीन बार वो सूचना देनी। इसी प्रकार से पॉलिटिकल पार्टी ने जो है उसने न्यूज़पेपर में भी, टीवी में भी और पॉलिटिकल पार्टी की अपनी वेबसाइट में भी सूचना देनी होती है। और ये सूचना प्रकाशित करने के बाद जो कैंडिडेट है वो जिला निर्वाचन अधिकारी को अवगत कराएगा कि मैंने ये किया अलॉन्ग विद the expenditure उसका जो लगा है, और पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो सी ई ओ को स्टेट ऑफिस में देती है। तो इस प्रकार से इसकी है। और एक दो और प्लेटफॉर्म है पॉलिटिकल पार्टीज सी सेवन भी इनका फॉर्म है जिसमें newspaper, social media platform और website of the party इसमें भी देती है सूचना। और फिर इस सूचना को कि भाई हमने दे दिया है उसकी सूचना देते हैं कमीशन को। तो मेनली आप पहले वाला ही मेनली उसमें सारा डिटेल्स आ ही जाती हैं। और जहाँ तक आपको यह है, विभिन्न आई सी टी का काफ़ी प्रयोग इलेक्शन के दौरान होता है, जो कैंडिडेट्स के लिए, पॉलिटिकल पार्टीज के लिए डिफरेंट जो परमिशन होती है, चाहे व्हीकल की परमिशन है, रैली होल्ड करने की है, प्रोसेशन के लिए है, इस सब के लिए सुविधा ऐप का वो इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको उनको बस सिर्फ लॉगिन करके उसमें कैंडिडेट को या उसके पार्टी को उसमें लॉगिन करना पड़ता है, उसका रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है और फिर वो उसकी मूवमेंट भी देख सकते हैं कि उसकी वो जो है परमिशन कहाँ पर अभी चल रही है, जो कि उनको सुविधा प्रदान करता है। और वो नॉमिनेशन भी इसके माध्यम से अगर जो ऑनलाइन करता है तो वो कर सकता है सुविधा ऐप के माध्यम से। इसी प्रकार से सी विजिल ऐप है जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की इन्फोर्समेंट के लिए या उसकी वायले मतलब पहले तो बेसिकली वायलेशंस की रिपोर्ट कोई भी करके उसमें कर सकता है, जिसको कि फिर आगे जिला अधिकारी तक वो पहुंच जाता है, उनके कंट्रोल में फिर F S T S S T जो टीम होती है उनके उसमें चेक वेक करके अपनी रिपोर्ट भेजती है। और इसमें इसकी आवर्स कितनी है, हंड्रेड हाँ हंड्रेड मिनट्स में इसका जवाब देना होता है।
हंड्रेड मिनट्स।
तो इस प्रकार से ये सी विजिल का एक ऐप है जो कि इन्फोर्समेंट, एम सी सी की इन्फोर्समेंट में सहायक होता है।
एक ऐसे to know your candidate app है ताकि जागरूक मतदान मतदाता अपना निर्णय कर सके कि और अपने कैंडिडेट के पास्ट के बारे में जान सके। उसके लिए ये to know your candidate app होता है, जिसमें कि वो एंट्री मतलब वो स्वतः ही जो उसकी एफिडेविट वगैरह है उससे एंट्रीज आ जाती है। अगर उसमें क्रिमिनल बैकग्राउंड वगैरह है वो विभाग मतलब सी ओ ऑफिस उसमें कर देता है, वो अपने आप होता है। सक्षम ऐप इसी प्रकार से जो वोटर्स विथ सर्टेन डिसेबिलिटीज है और उनके उसमें आ, मतलब वोटर उसमें भी लिखा है, तो वो लोग कई सुविधा जैसे कि उनको सूचना उसमें रजिस्टर कर सकते हैं, वो कोई सुविधा की डिमांड कर सकते हैं, या फिर उनको वहाँ व्हीलचेयर वगैरह पोलिंग स्टेशन में चाहिए तो उसके लिए भी वो उसमें आवेदन भर सकते हैं ताकि उनको इसमें सपोर्ट किया जा सके और वो अपने मताधिकार का सुगम तरीके से प्रयोग कर सके मतदान के दिन। तो ये उनके लिए सुविधा रहती है। वोटर हेल्पलाइन ऐप ये समस्त जनता के लिए है, जिसने भी कोई फॉर्म छः में फॉर्म भर के आवेदन करना हो नए वोटर बनने के लिए, या कोई डिलीशन करवाना हो अपना, या फिर कोई अमेंडमेंट करनी हो तो वोटर हेल्पलाइन ऐप है। तो इस प्रकार से विभिन्न आई सी टी टूल्स हैं जिसके माध्यम से आ, मतलब पूरी प्रक्रिया को थोड़ा सरल, सुगम और मतलब आ, क्या कहेंगे मतलब जल्दी की प्रक्रिया में करने के लिए सहयोगी साबित होंगी। पोस्टल बैलेट की जहां तक आपको बात है, पोस्टल बैलेट पेपर पचासी प्लस के जो इलेक्टर मैंने जैसे बताया कि अपने यहाँ दो लाख समथिंग के दो लाख बयालीस हजार आठ सौ अठारह है पूरे स्टेट में, तो वो लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। उनकी स्वेच्छा रहेगी कि वो खुद आ, मतलब पोलिंग स्टेशन में आके मताधिकार मतदान करें या फिर अपने होम वोटिंग वोटिंग की फैसिलिटी ले, अगर वो अपने आ, चलने फिरने में दिक्कत है या और भी अगर उनको कोई परेशानी है तो। और इसके साथ साथ उसमें जो कुछ जो एसेंशियल सर्विसेज के लोग होते हैं उनको भी पोस्टल बैलेट की सुविधाएं मिलेगी। एसेंशियल सर्विसेज में जैसे पीछे भी माननीय निर्वाचन आयोग ने हरियाणा के लिए उनतीस डिपार्टमेंट्स को किया था, इस बार भी उनके तरफ से तो वो चिट्ठी आ गई है, ये बस हमारे अभी गजट नोटिफाई करना बाकी है। तो विभिन्न विभाग जो उस तरह के इमरजेंसी के कैटेगरी में आते हैं तो उनकी उस दिन भी अगर ड्यूटी है रहती है और वो अपनी ड्यूटी को छोड़ नहीं सकते उसके कर्मचारी अधिकारी, तो वो लोग भी जो पोस्टल बैलेट का फायदा उठा सकते हैं। हाँ, मीडिया वो पर्सन है उसमें जो कमीशंस की अप्रूवल से जो पोलिंग डेज में रहते हैं ना, मतलब मीडिया कवरेज में, वो लोग कवर्ड है, थर्ड नंबर पे ही है। Media person to whom authorization letter have been issued with the approval of commission to cover poll day activities, तो वो इसमें कवर्ड है।
है।
जिसको कार्ड जारी हो गया वो है,
हाँ, वो उसमें वो वो कार्ड जारी हो गया, उसके हिसाब से वो बारह डी बारह डी अप्लाई करके, बारह डी है ना, बारह डी, हाँ बारह डी अप्लाई करके पोस्टल बैलेट निर्गत करा सकता है अपने इसमें।
तो वो पहले लेना होगा या उसी को?
वो तो पहले लेना होता है। हाँ, ये ई आर ओ के वहीं पे होता है जहाँ पे होता है, मतलब जहाँ के आप वोटर है वहां पे। और जो जहां तक उसकी बात है असेंबली इलेक्शन के लिए जो पैरामिलिट्री वगैरह फौज की हम लोगों ने, मतलब पुलिस ने दो सौ पच्चीस कंपनी की डिमांड की है सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स की, जिसमें अभी सत्तर हमें अलॉट भी हो गई है, सत्तर कंपनी, वो शायद पच्चीस तारीख की तिथि है तब उसमें आएगी फॉर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर, क्योंकि इलेक्शन तो अपना पाँच तारीख से नोटिफिकेशन शुरू होगा, लेकिन उसके पहले की जो एक्टिविटी है, गतिविधियां हैं, उसको सुचारू रूप से चलाने के लिए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए एक पूरा सिक्योरिटी का और अच्छा लॉ एंड ऑर्डर का।
तो आपने दो सौ पच्चीस मांगी थी, दो सौ पच्चीस की डिमांड थी, पचहत्तर मिली है,
हाँ, नहीं नहीं, वो तो अभी नहीं, इनिशियल स्टेज पे जो मतलब, हाँ वो तो प्रायर टू इलेक्शन, जैसे वो एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए पहले भेज देते ना, रूट मार्चिंग के लिए, फ्लैग मार्चिंग के लिए, इसके लिए।
अभी और आएंगे।
सर कितनी अलॉट हुई है? सेवन जीरो या सेवन फाइव?
अभी जीरो तो अभी इनिशियल लेवल पे हुई है फॉर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग और प्री प्री एक्टिविटीज के लिए, क्योंकि बात के लिए तो मेन तो पोल डे के उसके आसपास के लिए चाहिए होती है। सेवन जीरो
Seven zero या सेवन फाइव?
सेवन जीरो नहीं नहीं सत्तर का
तो सत्तर कह रहे हो, सत्तर का।
Sir, we were seeking two to five, but so far we have got seventy.
नहीं, आप उसको सो फार के लिए नहीं करो। ये बेसिकली जब होता है तो इनिशियल स्टेज पे थोड़ी सी आती है, इसका पर्पस डिफरेंट है अभी, बाकी तो सारी उसमें आएंगी अभी, जो मतलब इससे तो अभी काफी आएंगी,
हाइपर सेंसिटिव और सेंसिटिव फंड नहीं नहीं की हुई।
उसकी अभी प्रक्रिया चल रही है बहुत जगह, सेक्टर मजिस्ट्रेट और
तो लोग के सामने ये आया था कि कई बार ई वी एम खराब हो जाती है तो चेंज करने में बहुत टाइम लग जाता है, तो उससे वोटर बाहर खड़े रहते हैं उसके लिए। उसने कुछ चेंज किया प्रक्रिया पहले के मुकाबले?
एक मिनट बस और फिर पूछ लेना आप। ए एम एफ की जो है एश्योर्ड मिनिमम सर्विसेज जो फैसिलिटी सॉरी जो माननीय निर्वाचन आयोग की हिदायतें हैं उसके अनुरूप ज़्यादातर चीज़ें देखो अपने यहाँ स्कूल्स वगैरह भी अच्छी जगह पे हैं तो शेड मुख्यतः होता ही है, ड्रिंकिंग वाटर भी होता है, टॉयलेट्स की भी फैसिलिटी होती है। और ज़्यादातर जिला निर्वाचन अधिकारियों ने सूचना भेजी है कि सब जगह ये जो छः सात है, पैरामीटर्स है, टॉयलेट्स है, ड्रिंकिंग वाटर है, शेड है, रैंप है और व्हील चेयर जहाँ पर भी पर्सन विद डिसेबिलिटी रहेंगे उनको अवेलेबल कराई जाएगी। तो इस तरह से समस्त मतलब तैयारियां इस हिसाब से पूर्ण है। और इसके अतिरिक्त जो मुख्य है, जो आदर्श आचार संहिता है, उसके मैं समस्त जो भी पॉलिटिकल पार्टी हैं या होने वाले जो अभ्यर्थी हैं जो किसी भी रूप में इलेक्शन लड़ना चाहते हैं या सपोर्टर्स हैं, उनसे आग्रह करना चाहूँगा कि आदर्श आचार संहिता का पूर्णतः सा पालन करें। और उनको डिटेल्स तो उनको पता ही है, बहुत हमने दी है और बाकी भी सारा इलेक्शन माननीय निर्वाचन आयोग की साइट्स में अवेलेबल है। तो उसका और एक सौहार्दपूर्ण वातावरण में मिलजुल कर ये जो प्रजातंत्र का एक ये पर्व है, इसमें अपना सहयोग दें और सबका सपोर्ट करें। मतलब कि सपोर्ट इन the sense कि मतलब सही तरीके से करें, किसी प्रकार का इंडिविजुअल आक्षेप और इस पे ना रहे, ना किसी की मतलब जो भी हिदायतें हैं आदर्श चुनाव संहिता की उसकी पूर्णता से पालना करें। और जो भी उनका कैंपेन का मोड है, कैंपेन करना चाहते हैं तो सारी चीज़ें की जो भी परमिशन वगैरह है वो समयबद्ध तरीके से लें। और <coughs> कहीं पे दिक्कत आती है तो मतलब उसके सीनियर अधिकारी को कांटेक्ट कर सकते हैं, सी ओ ऑफिस में भी कर सकते हैं। बाकी समस्त लोगों को हिदायतें हैं, ऐसी कोई दिक्कत आएगी नहीं कि उनको कोई प्रोसेसन की दिक्कत आ रही हो, परमिशन की, कोई गाड़ी की परमिशन में दिक्कत आ रही हो।
सर, होम वोटिंग का जो आपने बताया, होम वोटिंग के लिए कौन सी डेट्स को आ, कौन सी डेट्स रहेंगी?
एक बार पूरा कर ले लो, आप पूरा कर लो पहले।
और जो सुपरवाइजरी ऑफिसर्स की जो गाड़ी है वो जी पी एस फिटेड भी रहेगी, तो ताकि वो जो मतलब कि चेंज की जो प्रक्रिया है कहीं पर या और भी जो सुपरवाइजरी उनका रोल है वो मतलब ज़्यादा तेज़ी से हो सके, ऐसा सुनिश्चित किया जाएगा उसमें। तो ठीक है। और इसके अलावा जो वो तेरह बारह तेरह जो इलेक्टर सॉरी क्या कहते हैं उसको, फोटो इलेक्टर कार्ड के अलावा भी जो डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स इस्तेमाल किया जा सकते हैं for the purpose of establishing his or her identity, उसकी भी सूचना माननीय निर्वाचन आयोग से आ चुकी है। बारह तरह के डॉक्यूमेंट्स हैं, इसको बस अभी हमने अभी दो दिन में नोटिफाई कराना। एक मैं आपके माध्यम से इसमें सहयोग चाहूंगा कि जिसका भी कोई है कि कई बार लोगों को रहता है कि भाई मेरा नाम मतदाता सूची में नहीं था, मेरे पास एपिक कार्ड है, तो एपिक कार्ड आपकी मतलब किसी के भी एपिक कार्ड जो है वो उसकी पहचान, आइडेंटिफिकेशन सुनिश्चित करने के लिए है, वो आपको मताधिकार का अधिकार नहीं देता। मताधिकार का अधिकार सिर्फ अगर आपका या किसी व्यक्ति विशेष का अगर वो इलेक्टोरल सूची में, मतदाता सूची में नाम है तो तभी होता है। तो कृपया करके इसमें कई बार जिससे कुछ होता है, ऑल्दो ए आर ओज को हिदायत है कि उसका बी एल ओज का की पूर्णता इस बात की निगरानी रखे, कोई इस तरह से कटे नहीं, और जो कुछ कटे वो भी जो निर्वाचन आयोग की हिदायत अनुसार है उनके अनुरूप ही कटे। लेकिन फिर भी थोड़ा सा उसमें वो अभी भी समय है, वो अपना देख लें कि भाई उनका मतदाता सूची में अगर कहीं पर है उनका नाम है या नहीं है, और कोई विशेष उसमें है तो अभी उनके पास दो सितंबर तक का समय है, वो उसमें फॉर्म छः अप्लाई करके आइदर ये जो वोटर ऐप है या फिर उसके माध्यम से बी एल ओ के माध्यम से वो अप्लाई कर सकते हैं।
सर ये मेल और फीमेल मतदाता कितने?
अभी as on date general elector जो है वो मेल में है एक करोड़ सात लाख चौदह हजार पाँच सौ पैंसठ, एक करोड़ सात लाख चौदह हजार पाँच सौ पैंसठ, और फीमेल है पंचानवे लाख तीन हजार चार सौ सात, और चार सौ पचपन है ट्रांसजेंडर। तो कुल मिला के ये हो जाते हैं दो करोड़ दो लाख अठारह हजार चार सौ सत्ताईस। और सर्विस इलेक्टर में मेल है एक लाख चार हजार चार सौ छप्पन, फीमेल है इसी प्रकार से चार हजार सात सौ अठहत्तर। टोटल मिला के सर्विस इलेक्टर बनते हैं एक लाख नौ हजार दो सौ चार।
तो इसमें फर्स्ट टाइमर का भी डाटा लिया जी, फर्स्ट टाइमर जो वोटर है वैसा है डाटा लिया?
हाँ, फर्स्ट टाइमर ये अठारह उन्नीस का है, ये जो मतलब ये, लेकिन जनवरी के भी होंगे ना, जनवरी के इंक्लूड है। हाँ, चार लाख बिरासी हजार आठ सौ छियानवे, मतलब जो अठारह साल और उन्नीस साल के बीच के।
हाँ हाँ।
सर्विस सर्विस इलेक्टर का डाटा एक बार दोबारा बोलिए।
प्लीज एक सर्विस इलेक्टर जी एक लाख चार हजार चार सौ छप्पन मेल, चार हजार सात सौ अड़तालीस फीमेल, टोटल हो जाते हैं सर्विस इलेक्टर एक लाख नौ हजार दो सौ चार।
चार लाख।
सर, ये जो कैंपेन चल रहा है, पॉलिटिकल पार्टी जो कैंपेनिंग कर रही है, इसको कैसे मॉनिटर किया जाता है? क्योंकि हमने देखा हरियाणा में कल जींद में कांग्रेस के खिलाफ पोस्टर लगे अननोन, आज करनाल में बीजेपी सरकार के बीजेपी के खिलाफ पोस्टर लगे, सरकार के खिलाफ लगे, लेकिन किसी ने कोई क्लेम नहीं किया, किसी ने जब पोस्टर चिपवाने वाले का नाम नहीं है। तो ये जो पोस्टर वॉर चल रहा है बिटवीन पॉलिटिकल पार्टी, इसको आप कैसे देख रहे हो, क्या एक्शन इस पर होगा?
नहीं, ये तो देखिए अभी आप इस सूचना में लाए हैं, वो कंसर्न डी ओ को कहेंगे कि इसमें आप पता कीजिए, और भी जो डिफरेंट शिकायत आई पोस्टर।
लोकसभा चुनाव के अंदर देखा गया कि कुछ कैंडिडेट पर हमले भी हुए, यहाँ तक कि पत्थरबाजी भी हुई, तो उस दौरान उनको एक्स्ट्रा सिक्योरिटी दे दी गई थी। तो विधानसभा में इस तरीके की कोई अगर पहले से ही आप इस तरीके से कोई सिक्योरिटी उनकी बढ़ाएंगे या कैसे एक्स्ट्रा गनमैन वगैरह देंगे?
नहीं, उसमें मेरे ख्याल से निर्वाचन आयोग की जब वो कैंडिडेट फिक्स्ड हो जाते हैं उसके बाद उनकी हिदायतें हैं और उसके अतिरिक्त भी किसी की अगर रिक्वायरमेंट होगी तो असेसमेंट के हिसाब से उसमें पुलिस विभाग कार्रवाई करेगा उनकी असेसमेंट के।
सर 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 ये कैबिनेट की बैठक हुई थी आचार संहिता के बाद।
सर इस बार जो है आपके पास बहुत सारी कंप्लेंट्स आई हैं, जो कंप्लेंट आई है, ट्रांसफर लिस्ट आई है और कई चीज़ें हुई हैं। इस बार बहुत सारे प्रपोजल आपके पास आए हैं, तो क्या उनकी अनुमति आपने दी है? कैसे विपक्ष वालों ने भी कंप्लेंट भेजी है जैसे कांग्रेस ने,
किसके? हाँ, नहीं, वो कांग्रेस की जो सोलह तारीख को जो ट्रांसफर हुए थे उसके विषय में एक कंप्लेंट, एक क्या मतलब तीन अलग अलग माध्यम से कंप्लेंट आई थी, उनका उनको जवाब दे दिया गया है।
सर ये सर
तो आपकी परमिशन से जारी हुए थे।
नहीं, वो परमिशन माननीय निर्वाचन आयोग द्वारा आई थी और वो इसलिए आई थी क्योंकि कई लोग बोल रहे थे कि इलेक्शन तो तीन बजे शुरू हुआ, ऐसा नहीं है। एस एस आर की एक्टिविटी चल रही थी, स्पेशल समरी रिवीजन की एक्टिविटी चल रही थी और स्पेशल समरी रिवीजन के दौरान भी ई आर ओ जो हैं, जो निर्वाचन अधिकारी होते हैं जो वोटर बनाते हैं, उनके तबादले में उसमें भी रिस्ट्रिक्शन होती है, तो उस कारण से निर्वाचन आयोग से परमिशन ली गई।
सर कुछ चीज़ों को लेकर के जब कैबिनेट की बैठक हुई उन्होंने कहा कि हमने जो है निर्वाचन आयोग से अनुमति मांगी है चीज़ों को लेकर, आपके पास ऐसी कोई सूचना आई है?
सर ये
उन्होंने कुछ भेजा आपको सरकार की तरफ से?
कुछ फैसले लिए सर हरियाणा कैबिनेट ने कर्मचारियों से संबंधित।
जो ऑर्डिनेंस जैसे एक लाख बीस हजार कर्मचारियों को ऑर्डिनेंस लाए थे जॉब सिक्योरिटी का, तमाम जो फैसले थे
वो तो पहले का था ना।
और सर इसके साथ ही
नहीं,
नहीं नहीं, कैबिनेट की बैठक सत्रह तारीख की बात है, सत्रह तारीख की बात है।
नहीं नहीं, हाँ
सत्रह को जो कैबिनेट हुई है,
नहीं, उसकी अभी अलग से मेरे पास अभी कोई और अनुमति के लिए वो मानने के लिए होगा, मतलब हो सकता
कैबिनेट की अप्रूवल थी सर।
हाँ, वो आपकी अनुमति अनुमति के लिए।
आगे आएंगे, अभी नहीं आया उसमें।
लेकिन मुख्यमंत्री ने उसी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हम निर्वाचन आयोग को सी ई ओ को भेज रहे हैं ये।
तो भेज रहे हैं, इस पे तो मैं क्या टिप्पणी करूँगा, मेरे कार्यालय में तो प्राप्त नहीं हुआ ना।
छुट्टियां आ गई ना सर जी, उसके बाद छुट्टियां आ गई थी।
हाँ, वो अपने उसमें ऐप में तो नहीं आया अभी, स्क्रीनिंग पर।
सर ये सर ये सर ये स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने कुछ नई रिक्रूटमेंट निकाली है, क्या सर विज्ञापन जारी हो सकता है और रिजल्ट कोई आना हो तो रिजल्ट क्या declare Haryana staff selection commission कर सकता है?
विज्ञापन आ रहा था या आपकी जानकारी में लाया गया कि इन्हें
मतलब रोज नौकरी से संबंधित क्या हिदायतें हैं सर, क्या बीच में रिजल्ट घोषित
देखो, हिदायतें तो भी होगी मेरे पास, ये जो
सर ये इसमें एग्जाम भी लिए जा रहे हैं या फिर नई भर्ती विज्ञापन जारी हो रहा है, उसके लिए क्या गाइडलाइन है?
नहीं नहीं आ, देखो इसमें भी आ, ये दोनों जो आप बात उठा रहे हैं, इन दोनों की एक रिलेटेड कंप्लेंट आई है, staff Haryana staff selection commission की एडवर्टीजमेंट की भी और हरियाणा सॉरी एच पी एस सी की, पब्लिक सर्विस कमीशन की भी, तो उन दोनों का भी जवाब लेके हमने माननीय निर्वाचन आयोग को भेज दिया है। और जहाँ तक जो उनकी रिक्रूटमेंट का इसका सवाल है, ये जो माननीय निर्वाचन आयोग की आयोग का डूज एंड don't है, इसमें ये स्टैट्यूटरी कमीशन को कहीं वो रोकता नहीं है। इसकी बाईस नंबर गाइडलाइंस कहती है रेगुलर रिक्रूटमेंट, अपॉइंटमेंट और promotion through the U P S C, comma state public service commission और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और any other statutory authority can continue. Recruitments through non-statutory body will require prior approval of the commission, prior clearance of the commission. बाकी निर्वाचन आयोग को रिपोर्ट है वो उसमें विचार कर लेंगे।
कुछ पॉलिटिकल पार्टियों ने शिकायत करी है आपको इस बारे में?
हाँ, कांग्रेस की है ना ये तीनों।
कमीशन के पास ही है सर।
हाँ, कमीशन के पास ही करी थी, तो उन्होंने comment मांगे थे, हमने सी एस ऑफिस से लेके उनको दे दिया।
सर, लोकसभा चुनाव में जिस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज हुआ, उसको रोकने के लिए स्टेट में यदि यूज होता है तो उसको रोकने के लिए आपने क्या कदम आप उठा रहे हो?
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का किस तरह से होएगा?
सोशल मीडिया पे दुष्प्रचार करते हैं, जैसे ए आई का यूज़ करके किसी की वीडियोस, फोटोज, उसके लिए क्या क्या कर रहे हैं?
गाइडलाइन वगैरह आई?
नहीं, गाइडलाइन तो इस पर क्या है, लेकिन वो हमारी वो टीम है, वो सारे दिन डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स को चेक करती है, और भी अगर वो तो चेक करती है, और भी किसी के माध्यम से अगर वैसी कोई आ, मतलब आ, क्या कहोगे, न्यूज़ कह लो या जो भी आएगा इशू, तो उसको टैकल किया जाएगा जो नियमानुसार उसमें।
क्या क्या उसके लिए आपने हाईटेक इक्विपमेंट या कुछ भी अंगेज किए हैं इस तरह के?
नहीं, वो पुलिस वाले के पास भी है, पुलिस वाले कंटिन्यूअसली चेकिंग में रखते हैं, वो भी रखते हैं इस तरह के पीछे मीटिंग में वो लोग बता रहे थे।
तो आपने आप खुद आयोग मॉनिटरिंग करा रहा है सर? जैसे आप कह रहे
क्योंकि पुलिस तो करती रहेगी अपना काम, आयोग क्या करना?
हाँ नहीं, पुल, पुलिस तो करती रहेगी, पुलिस भी करती है, पुलिस भी पार्टी है इसकी पूरी इन्फोर्समेंट का, वो भी हमारा इसमें सहयोगी करेगी।
अच्छा सर, ये बताओ कि अभी जैसे चुनाव आयोग की टीम चंडीगढ़ चंडीगढ़ आई थी हरियाणा के समीक्षा के लिए,
पूछ लें, बहुत बहुत डिस्टर्ब होगा नहीं।
क्या ये ऐसी संकेत देके गए थे कि तुरंत जो है इलेक्शन डिक्लेयर हो रहे हैं, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी से यही है कि समय से पहले डिक्लेयर हुए, अगर हुए तो क्या आयोग को, मतलब आपको खासकर हरियाणा निर्वाचन कार्यालय को जो है तैयारी पूरी थी?
हाँ हाँ करा दे। नहीं, तैयारी तो उन्होंने तैयारी तो थी, लेकिन वो उस बारे में तो वही निर्णय लेता है माननीय निर्वाचन आयोग, इसमें कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है कि कब कौन से चुनाव कराने, उन्होंने पी सी करके शेड्यूल जारी किया, उससे पहले तो हमें कोई सूचना नहीं।
कुछ नहीं है।
सर, ये भर्तियों में बोर्ड, यूनिवर्सिटी,
देखो, मैंने तो एग्जैक्ट वो वर्ड्स ना स्टेचुटरी बॉडीज लिखा उसमें, और कमीशन जैसे एच पी एस सी है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, और बाकी इसका जवाब माननीय निर्वाचन आयोग ने मांगा था, वो भी उनको पेरुजल के लिए भेज दिया।
सर, जो नई एडवर्टीजमेंट जारी होगी, क्या उसमें कुछ डायरेक्शन है उसमें जो आप बता रहे हैं, नई मान लिया विज्ञापन जारी हो रहे हैं या कुछ रिक्रूटमेंट की प्रोसेस अब शुरू होती है आचार संहिता के दौरान?
नहीं तो ये एच पी एस सी में जैसे हुआ है।
देखो, इसके जो इंस्ट्रक्शन के हिसाब से तो ये कंटिन्यू हो सकता है, और बाकी उसमें निर्वाचन आयोग को शिकायत की गई थी, उन्होंने एक रिपोर्ट मांगी है, वो हमने भिजवा दी। जो उनकी जो इंस्ट्रक्शन है उसमें ये साफ साफ खबर हो,
सर, होम वोटिंग की डेट्स कौन कौन सी रहेंगी?
वो तो अभी नहीं बता सकता,
होम वोटिंग में ये सिस्टम होता है कि होम वोटिंग के लिए फॉर्म ट्वेल्व डी अप्लाई करना होता है और ये date of announcement of programme से लेके जब नोटिफिकेशन होगी उसके पाँच दिन तक अप्लाई कर सकता है आदमी। अपने कंसर्न आर ओ के पास अप्लाई करेगा जहां उसका वोट बना हुआ है, और उसके बाद वो एग्जामिन करेगा, उसको अप्रूवल देगा फॉर्म ट्वेल्व डी को।
मैम माइक ऑन कर लो, माइक ऑन कर लो।
ट्वेल्व डी फॉर्म अप्लाई करेगा होम वोटिंग के लिए आदमी, और ये अप्लाई कर सकता है जब नोटिफिकेशन होगी हमारी उसके पाँच दिन बाद तक, यानी कि दस सितंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। अपने आर ओ के पास आप अप्लाई करेंगे, आर ओ उसको चेक करेगा अपनी वोटर लिस्ट के सब पर्टिकुलर सही हैं तो उसको सैंक्शन देगा, अप्रूवल देगा उसके लिए। और उसके बाद टीम गठित होगी दो लोगों की पोलिंग टीम, उसके घर जाके उसका मतलब कि पहले शेड्यूल फाइनल कर लेंगे किस डेट पे उसके घर जाके वोटिंग करानी है, उसमें पॉलिटिकल पार्टी कैंडिडेट्स उनको भी इन्फॉर्म किया जाएगा, वीडियोग्राफर होगा और एक पुलिस का भी आदमी होगा, पूरी सिक्योरिटी के साथ जाएंगे और जो भी गाइडलाइंस है जो सामान लेके जाना है वो लेके जाएंगे और वहाँ पे सीक्रेसी वोटिंग मेंटेन करते हुए उसकी वोटिंग कराएंगे और बैलेट को अपने वापस लेके आर ओ को देंगे ताकि
पूरा रूट बताएं।
अच्छा मैम, आप तो लोकसभा के समय में भी थे, ये बताएं कि लोकसभा चुनाव के दौरान पोलिंग के किसी तरह की कोई शिकायतें, खासकर जो ये एमिनिटीज़ की बात आप कर रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि कई जगह बिजली की या फिर पानी की या फिर व्हील चेयर की व्यवस्था नहीं थी हिदायतों के।
फॉर्मेलिटी के साथ।